टिक्कम जी हमारे दर्शकों को ये बताएं कि अगर कोई आपसे ये आनलाइन मंगवाना चाहे कोई दूर बैठा है हमान लीजिए कोई शिमला में या विलासपूर में या कुल्लू मनाली में तो ये पतल और डूना आप किस तरह से भेजेंगे? अच्छा इस गारी में ये पतल बेज देना है जी उस गारी में बेज सकते हैं और वह आपको पहुंच आएगे और गारी नमर हम आपको दे देंगे तो आप उनसे पेमेंट कैसे लेंगे? अगर तृट गोगल पे अप यूज करते हैं गूगे पैर अगर कोई इसमैं मात्रा कितनी होनी जाए अगर कोई इसे मंगवाये तो कितने पीस लगबग होने चाहिए तो आप इसे भेजेंगे? जितना आप पंगाना चाहते हैं उचने पीस भेज़ें फिर अगर कोई ऐसे कहे हैं हमें 50 पीस भेज़ दो 10 पीस भेज़ दो तो वो 10-10 पीस तो आपके लिए दुविदा हो जाएगी 10 पीस तो नहीं भेज़े जाते हैं ना अच्छा 300, 400, 500, 200, 300, 500 आप बड़े शाथी भ्याक है योजन के लिए लोग मंगवाते हैं थोड़े छोटी संखा में बेजने में दिक्कत हो जाती है समय लगता है जाएंगे आएंगे तरेंगे तरेंगे तो गारी वालेते हैं तो नहीं तरा अचार बेज़ेंगे तभी फूरा ले ले ना और यह जो आप बनाते हैं बेजते हैं बनाते हैं अपने घर में बनाते हैं सारा परिवार इसी में अजीवी का आप की इसी से चलती है बहुत-बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका हम आपको प्रमूट करेंगे और अगर कोई और आए तो आप उसको अच्छे से डिलिव करते हैं ठीक है ठीक है ठीक है